ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे holashtak 2022। holashtak कब से शुरू हो रहा है, कब समाप्त हो रहा है, इन आठ दिनों में भूल करके भी हमें कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। यह कार्य जीवन बर्बाद करने वाला कार्य होता है। सुख समृद्धि के लिए इन आठ दिनों में हमें कौन से उपाय करने चाहिए, यह सब जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। Holi 18 मार्च को पड़ रही है। Holi से आठ दिन पहले holashtak लग जाता है। holashtak के समय में कोई भी शुभ कार्य हमें नहीं करना चाहिए। 10 मार्च को holashtak लग जाएगा। होलिका 17 मार्च को जलाई जाएगी। दोस्तों, आठ दिन पहले, Holi के आठ दिन पहले सभी ग्रहों का स्वभाव उग्र हो जाता है, इसलिए यह आठ दिन निषिद्ध किया गया है। इसमें कोई भी शुभ कार्य हमें नहीं करना चाहिए। holashtak फागुन मास के शुक्ल पक्ष के अष्टमी तिथि से शुरू होकर के और पूर्णिमा तिथि तक रहती है। इन दिनों में भूमि पूजन, शादी ब्याह, गृह प्रवेश या व्यापार अगर करना चाहते हैं, कोई व्यापार के लिए नया कार्य करना चाहते हैं या नए घर में जाना चाहते हैं या नया घर लेना चाहते हैं, तो यह सब कार्य हमें नहीं करना चाहिए। अगर आप व्रत करते हैं तो इन दिनों में व्रत कर सकते हैं। दान करने का विशेष महत्व है, आप दान कर सकते हैं। इन दिनों में अपने इष्ट देव की पूजा कर सकते हैं। अगर दोस्तों इन आठ दिनों में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं तो यह बहुत ही लाभकारी और उत्तम माना जाता है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से आपका जीवन बदल जाएगा। इन दिनों में आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें। दोस्तों, इसके लिए ग्रंथों में, ग्रंथों के हिसाब से इन दिनों में एक कथा भी प्रचलित है। दोस्तों, ग्रंथों के हिसाब से भगवान विष्णु के परम भक्त प्रहलाद जी को इन दिनों, इन आठ दिनों में बहुत ही प्रताड़ित किया गया। उनके पिता हिरण्यकश्यप द्वारा बहुत ही प्रताड़ित किया गया। भक्त की प्रताड़ना से यह दिन ग्रंथों में निषिद्ध कर दिया गया। इन आठ दिनों में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। दोस्तों, जब यह अपनी भक्ति नहीं छोड़े, भगवान विष्णु की भक्ति नहीं छोड़े, तब इनके पिता हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को बुलाए और कहे कि तुम्हें ऐसा वरदान प्राप्त है कि अगर आप इनको आग लेकर आग में बैठ करके पकड़ लेती हो तो तुम नहीं जलोगी और यह जल जाएंगे। तो दोस्तों, हिरण्यकश्यप अपने बहन को बुला करके और चिता सजवाते हैं पूर्णिमा की रात्रि को, और उसमें हिरण्यकश्यप को लेकर के होलिका बैठ जाती हैं, क्योंकि होलिका को यह वरदान प्राप्त था कि वह आग से नहीं जलेंगी। तो दोस्तों, किसी भी वरदान का अगर आप गलत प्रयोग करते हैं, उसका उपयोग गलत करते हैं, किसी की जान बचाने के लिए नहीं करते हैं, आप जान मारने के लिए करते हैं या गलत ढंग से उसका प्रयोग करते हैं, तो वह वरदान आपको कभी भी फलदायी नहीं होता है। तो जब वो पकड़ के बैठ जाती हैं और चिता में आग लगाई जाती है तो होलिका जल जाती हैं और भक्त प्रहलाद बच जाते हैं। तो दोस्तों, तभी से जो भी लोग भगवान विष्णु के भक्त थे इस पर्व को मनाने लगे, रंग खेलने लगे, मिठाइयाँ बांटने लगे। तभी से Holi का त्यौहार मनाया जाता है। और इसके विषय में एक और कथा बहुत ही प्रचलित है। मान्यता के अनुसार कामदेव ने भगवान शिव की तपस्या भंग की थी। इससे रुष्ट होकर के भगवान शिव ने फागुन मास के अष्टमी तिथि को कामदेव को भस्म कर दिया था। बाद में कामदेव की पत्नी रति ने शिव की आराधना करके कामदेव को पुनः जीवित कर लिया। तो दोस्तों, अगर holashtak के समय में किसी की मृत्यु भी हो जाती है तो पंडित जी विशेष पूजा करके दाह संस्कार करते हैं। इतना इन आठ दिनों को निषिद्ध माना गया है। तो इन दिनों में आपको कभी भी कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए, कोई भी शुभ कार्य भूल करके भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो वह फलदायी नहीं होता है। अगर इन आठ दिनों में भगवान विष्णु की भक्ति करते हैं, भगवान विष्णु की पूजा आराधना करते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं, तो बहुत ही लाभदायक आपके लिए होता है। Holi दहन के समय में पूरे परिवार के सदस्यों को holi होलिका के तीन या सात परिक्रमा जरूर करना चाहिए। यह कार्य आपको अवश्य करना चाहिए। एक उपाय और आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, होलिका दहन से पहले यानी दिन में पूरे परिवार के सदस्यों को सरसों के तेल और हल्दी मिला करके उसका उबटन पूरे शरीर में लगाना चाहिए और सूख जाने पर उस उबटन को छुड़ा करके कागज या कपड़े में बांध लें इस उबटन को पूजन सामग्री के साथ होलिका में ले जा कर के आप डाल दें, यानी अर्पित कर दें और तीन या सात परिक्रमा होलिका के जरूर करें। वहाँ एक शुद्ध घी का दीपक जला दें। दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो धन वैभव बढ़ता है, आपके घर से कोई भी बाधाएं दूर हो जाती हैं। तो दोस्तों, यह कार्य आप अवश्य करें। अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।